नमस्ते से दावस्तेले मात्र भुमेट जैहिन दोस्तों दोस्ते एक बड़ा सवाल ये पूछा जाता है कि भारतिय सिना के पास जो इसराइल के खतरनाक ड्रोन आये हैं क्या वो अमारिका के MQ-9B ड्रोन पर भारी हैं? ऐसा एक सवाल उठाये जा रहा है हलाकि हम जादा टेकनिकल डिटेल्स में नहीं जाएंगे लेकिन इतना तो तैह है कि इसराइल का ये जो हैरॉन टीपी ड्रोन है वो बेहत घातक ड्रोन माना जा रहा है इस वक्त दुनिया को मालूम है ये बात कि भारत और इसराइल के रिष्टे किसी जे छिपे नहीं है और ये दोनों ही देश ना केवल रंडितिक साजेदार है बलकि सेने सयोग में भी दोनों देश एक दूसरे का साथ देते हैं और ये वह जाती कि भारत इस सेना को पिछले दिनों इसराइली 건 ड्रोन मिले है जिनने के चार के संक्या में भारत्य सेना ने मंगवाया है उनमें से दो मिल चुके हैं दो आणे वाले समय में मिल जाएंगे और इन ड्रोन्स को सेना ने आते के साथ ही तिबबत से सटी और चीन के साथ लगती वास्तेफिक ने इंतर रेखा पर तेनाद भी कर दिया यहाँ पर एक बात और है कि जो हैरॉन ड्रोन है वो ड्रोन टेक्नलोजी का एक मास्टर माना जाता है जो drone भारते सिना के पास इस वक्त मौझूद है वो Heron 1 का advanced version है याने की Heron TP और यह जो advanced Heron TP drone है उसे रक्षा विशेशग्य अमेरिका के MQ-9B drone से कहीं जादा बहतर मानते हैं और कई तरीके के टेस्ट में भी Heron अमेरिकी drone से बहतर थाबित हुआ है अमेरिका का MQ-9B drone जिसका लगातार अमेरिका इस्तमाल आतंक्यों को निशाना बनाने के लिए करता है और हाली में कुछ मेहने पहले अलकाइदा के सरगना अलजावैरी को BC से मारा गया था और भारत काफी समय से अमेरिका के साथ 3 अरब डॉलर याने करीबन 22,000 कर रूपे की डील करना चाहता है इन MQ-9B drones को लेकर क्योंकि ये जो drone है वो हमलावर drone है लेकिन बीच में खबरे ये भी आई थी कि भारत ने ये डील कैंसिल कर दी है लेकिन बाद में कहा गया है कि ये डील कैंसिल नहीं हुई है बलकि उसे होल्ट पर रखा गया है तो अगर MQ-9B drone यान पर और सकता है इसकी अधिक्तम स्पीड है 400 km प्रतिगंटा और ये 35 गंटे तक आसमान में बना रहा सकता है इसे इस तरीके से हाइटेक टेक्नोलजी के साथ डिजाइन किया गया है कि कोई भी mechanical और electronic failure इसे प्रभावित नहीं कर सकते इसी वज़े से ये लंबे समय तक intelligence, surveillance और यहां तक की दुश्मन के अड़े की वीरे की कर सकता है खास बात यह है इस पीडिटर ड्रोन में की इसमें हतिया ले जाने की शमता है अमेरिका ने इसे संगर्ष वाले शेत्रों में खास करकि मिडे लिस्ट में तैनात किया हुआ है टार्गेट की location का पता लगने के इसका वजन 2170 kg तक पहुंचाता है वह जो defense expert से उनका मानना है कि यह drone पाकिस्तान से 60, LOC और चीन से लगिए LAC की ना सिर्फ रेकी या जासुसी कर सकता है बलकि ज़रुत पढ़ने पर छोटी surgical strike भी कर सकता है इसी वज़न से अमेरिका की से इस drone पर काफे विश्वास करती ह अब बात आती है Hieron TP drone की इस drone को विशेश अगिए अमेरिकी drone से बहतर मता रहे हैं Hieron की range 7400 km है यह जमीन से 14 km को जाए परोड़ सकता है यानि कि अमेरिका के बेरिटर drone से केवल 1 km नीचे है साथ ही यह अमेरिकी drone की तुलना में 30 घंटे से कुछ जादा समय तक हवा में रह सक अब बात आती है Hieron TP पर क्या हतियार लगे है हाला कि Israeli aerospace industry कभी भी इस बारे में जिक्र नहीं करती है वो क्ये वाली है Hieron TP को एक multi-role advanced long range medium altitude long endurance यानि की male unmanned aerial system कहती है जिसका इस्तेमाल strategic mission के लिए किया जा सकता है और इस drone में automatic taxi take off और landing system है यह satellite communication यानि कि setcom के साथ भी जुड़ा MP के बारे में कि इसमें synthetic aperture radar, communication intelligence, global system mobile, electronic support measures और electronic intelligence system लगे है और ये एक maritime petrol radar की भूमिका में भी काम कर सकता है इसे power देने के लिए 1200 horsepower के PT6 turbo prop engine लगे हैं मैं बात करना हो हतियार की कि क्या इसमें हतियार लगे है जिसके बारे में इसराइल बताता नहीं है लेकिन मैं आपको बताना जाओंगा कि ये 2700 किलोग्राम तक के हतियार अथानी से ले जा सकता है इसके हतियारों में guided bomb और हवा से जमीन पर हमला करने वाली मिसाईली भी शामिल है हेरान को aerial refueling missile defense लंबी दूरी तक हो सकने वाली surgical strike के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है और ये हेरान drone यानिके हेरान TP अमेरिका के drone से सस्ता है इस वज़े से भारत इन drone को खरीदने पर जादा विचार कर रहा है वैसे एक report ये भी आई थी कि इसराइल ने 2009 में सुडान से यात्रा कर रहे इरानी हत्यार के काफिलों पर एक air strike की थी जिसमें कि इस drone का इस्तेमाल किया गया था लेकिन मैंने कहा आना कि कभी भी इसराइल इस बारे में नहीं जिक्र करता कि उसके drone हमला करने में शक्षम है और हेरान टीपी के जो विंटिप्स है वहाँ पर मिसाइलों को लगाने के लिए हाड़ पॉइंट्स भी है इसलिए ये जो हेरान टीपी है वो combat proven system कहा जाता है अलाकि दोस्तों अ भारस Aerospace ने अपना काम शुरू कर दिया है वो भी इसी तरीके का एक हत्यार बन ड्रोन तयार कर रहे है जो कि आत्मिर बर भारत की पहल का एक हिस्सा भी है इसके अलावा भारत अपने तापस प्रोग्राम पर भी काम कर रहा है चीजे बहुत सारी है जिने भारत साइड करने के जुरू बताएगा मिलना रोडिक साथ जाहिंद बंदे मात्रम